क्या हो?
अगर जुपिटर हमारी पृथ्वी से चंद्रमा जितना करीब आ जाए। हेलो फ्रेंड्स, मैं लक्ष्मी आपका अपने चैनल Universe Ki baate में स्वागत करती हूँ। आइए आज कुछ अलग सोच कर देखें। हमारा चंद्रमा हमसे करीबन चार लाख किलोमीटर की औसत दूरी पे है। ये आकार में हमारी पृथ्वी का एक चौथाई भाग है। इतने करीब से हमारा चंद्रमा आसमान में बेहद खूबसूरत नजर आता है। अब जरा थम जाइए। अब इसी हमारे चंद्रमा की जगह जुपिटर, जो हमारे सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है, इसे रख देते हैं, तब हमें आसमान में कुछ अलग और बड़ा देखने को मिलेगा। और जुपिटर हमारा चंद्रमा नहीं रहेगा, बल्कि हमारी पृथ्वी जुपिटर का चंद्रमा बनके उसके चक्कर लगाने लगेगी। अब ऐसा इसलिए होगा क्योंकि जुपिटर का ग्रेविटेशनल फोर्स के आगे पृथ्वी का ग्रेविटेशनल फोर्स कुछ नहीं होगा और हमारी पृथ्वी मजबूर होकर इसका चक्कर लगाएगी। जुपिटर की ग्रेविटी के कारण पृथ्वी के अंदर भी काफी उथल-पुथल होगी। ज्वालामुखी विस्फोट तो आम बात होगा और हमारी समुद्र की लहरें भी आज की तरह शांत नहीं होगी, बल्कि सुनामी की तरह बड़ी-बड़ी और विनाशकारी होंगी। तो ऐसी कंडीशन में पृथ्वी पर जीवन तो संभव बिल्कुल नहीं होगा।